आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे रेडियो रेगुलेशन का एक टॉपिक है designation of emission. इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए आप रेडियो रेगुलेशन का अपेंडिक्स वन रिफर कर सकते हैं। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, आज का ये लेक्चर उन लोगों के लिए बहुत उपयोगी या यूजफुल हो सकता है जो लोग A S O C exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और हैम रेडियो ऑपरेटर बनना चाहते हैं। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बाद amateur radio यानी हैम रेडियो के एग्जाम अब स्लोली स्लोली रिज्यूम हो रहे हैं। कई सेंटर पे एग्जाम भी कंडक्ट किए गए हैं। तो ये जो लोग एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे थे और एग्जाम नहीं दे पा रहे थे, उन लोगों के लिए एक शुभ समाचार है। अब बिना देर किए हम अपने टॉपिक पे लौटते हैं। तो मैंने प्रीवियस लेक्चर में हैम रेडियो ऑपरेटर एग्जाम, जिसे A S O C exam के नाम से जाना जाता है, उसके डिटेल सिलेबस के बारे में डिस्कशन किया था। अगर आपने अभी तक उस लेक्चर को नहीं देखा है तो ऊपर बने आई बटन को क्लिक करके आप पूरा लेक्चर डिटेल में देख सकते हैं। जैसा कि हमने सिलेबस वाले लेक्चर में डिटेल में डिस्कस किया था कि पार्ट वन जो एग्जाम है वो रिटन टेस्ट है, उसका सेक्शन बी है रेडियो रेगुलेशंस। उसी का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक हमने उठाया है designation of emission, जो कि अपेंडिक्स वन है। तो आज का टॉपिक है designation of emission, जो कि रेडियो रेगुलेशन अपेंडिक्स वन में डिटेल में दिया गया है। तो आइए समझते हैं कि हैम रेडियो ऑपरेटर के लिए इमिशन की जानकारी होना कितना महत्वपूर्ण है। क्योंकि amateur radio के इंडिया में दो तरह के लाइसेंस दिए जाते हैं, एक जनरल ग्रेड और दूसरा रिस्ट्रिक्टेड ग्रेड। तो रिस्ट्रिक्टेड ग्रेड में कुछ इमिशंस पे रिस्ट्रिक्शंस हैं कि कौन कौन से इमिशंस रिस्ट्रिक्टेड ग्रेड के लोग नहीं यूज करेंगे। इसलिए हैम रेडियो ऑपरेटर को इमिशन के बारे में जानकारी होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा किसी भी रेडियो वेव्स को डिकोड करने के लिए उसके इमिशन के बारे में जानकारी होना बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिससे ये पता चलता है कि इसके डिकोडर को कैसे बनाना है, इसमें किस तरह के मॉड्यूलेशन का यूज किया गया है। तो अकॉर्डिंगली आप डी मॉड्यूलेटर भी उसी तरह का ही डिजाइन करेंगे, तभी आप उस सिग्नल को डिकोड कर पाएंगे। इसलिए एक इमिशन की जानकारी बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि इमिशन होता क्या है आखिर। इमिट शब्द का मतलब होता है कहीं से उत्सर्जित होना या निकलना, जैसे कि लाइट इमिटिंग डायोड से लाइट का इमिट होना। इसी तरह से जब किसी ट्रांसमीटर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या रेडियो वेव्स उससे इमिट होती हैं, या वैज्ञानिक ढंग से बोलें तो ट्रांसमिट होती हैं, और ट्रांसमिशन के बाद जो भी रेडियो वेव्स किसी भी माध्यम में ट्रेवल करती हैं उसका फॉर्मल नेम या औपचारिक नाम ही इमिशन होता है। तो we can say emission is the formal name of any radio signal transmitted from a transmitter. या इस तरह से कह सकते हैं कि इमिशन क्या है, act of emitting और सेंडिंग एनर्जी।
अब वो एनर्जी लाइट एनर्जी भी हो सकती है या हीट एनर्जी भी हो सकती है या रेडियो वेव्स भी हो सकती हैं, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी हो सकती है। So emission is the act of emitting or sending energy in form of heat, light or electromagnetic waves. ज़्यादातर हैम रेडियो फ्रिक्वेंसी बैंड के अंदर जो एडिशनल रिस्ट्रिक्शंस हैं वो रिस्ट्रिक्टेड ग्रेड लाइसेंस के लिए हैं और जनरल ग्रेड के लाइसेंस को कुछ एडिशनल प्रिविलेज है जिसको emission privilege and power privilege भी कहते हैं। यानी कुछ एक इमिशन मोड्स को यूज करने के लिए केवल और केवल जनरल ग्रेड के लाइसेंस होल्डर ही एलिजिबल होते हैं और कुछ एक पावर यूज करने के लिए भी केवल जनरल ग्रेड के लाइसेंस होल्डर्स एलिजिबल हैं। तो इमिशन प्रिविलेज को समझते हैं। इमिशन प्रिविलेज क्या है? This is a permission to communicate using a particular mode of emission like C W mode, data mode etcetera. तो अभी तक हमने क्या देखा? हमने देखा कि इमिशन का डेफिनेशन क्या है और इमिशन का मीनिंग क्या है। एक्चुअल मीनिंग ऑफ इमिशन समझ में आ गया होगा हमें लगता है आपको। मैंने कुछ अमेचर इमिशन टाइप्स को एग्जाम्पल के लिए टेबुलेट किया यानी सारणीबद्ध किया है। तो पहले कॉलम में हमने इमिशन लिखा है और दूसरे कॉलम में उसका डिस्क्रिप्शन लिखा है। अगर आपसे कोई कहता है इमिशन टाइप सी डब्ल्यू है तो इसका मीनिंग क्या है आखिर? इसका मतलब है मोर्स कोड में ही आप केवल ट्रांसमिट कर रहे हैं, यानी आपका जो ट्रांसमिशन है वो मोर्स कोड टेलीग्राफी है। अब अगला क्वेश्चन आता है कि मोर्स क्या होता है। अभी आपको यहाँ कंफ्यूजन आ गया होगा कि मोर्स क्या है। इसके बारे में डिटेल में हम एक अलग लेक्चर में बताएंगे, लेकिन मैं छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूँ आपको मोर्स के बारे में। आपने फिल्मों में देखा होगा कि जब एक राजा को किसी दूसरे राजा से सहायता लेनी होती थी किसी इमरजेंसी कंडीशन में या युद्ध के सिचुएशन में, तो अपने मित्र राजा के पास में समाचार भेजने के लिए जो सबसे तेज़ सेना में घुड़सवारी करने वाला सैनिक होता था उसको ये जिम्मेदारी सौंपी जाती थी, क्योंकि उस समय टेलीग्राफी नहीं था। तो मैसेज किसी कोड के रूप में भी हो सकता था, किसी विजुअल के रूप में हो सकता था, किसी सिंबल के रूप में भी हो सकता था या किसी लिखित रूप में भी हो सकता था। कभी कभी तो पड़ोसी राज्य का सैनिक अगर उस राज्य का झंडा लेकर के या फ्लैग लेकर के उनकी सीमा में प्रवेश कर गया तो ये मान लिया जाता था कि पड़ोसी राज्य को उनकी सहायता की आवश्यकता है। ये एक कोड था। ये मैसेज जो सबसे तेज़ दौड़ने वाले घोड़े से ज़्यादा तेज़ तो नहीं पहुंच सकता था, तो ये लिमिटेशन थी। बाद में टेलीग्राफ का जब आविष्कार हो गया तो इन मैसेजों को किसी कोड के रूप में एक जगह से दूसरे जगह तक भेजने के लिए इलेक्ट्रॉनिक मीडियम का इस्तेमाल होने लगा और अठारह सौ अड़तीस में यानी अठारह सौ अड़तीस में सैमुअल मोर्स जो कि अमेरिका के थे, उन्होंने एक स्पेशल कोड डेवलप किया जिसका नाम उन्होंने मोर्स कोड रखा और उसे टेलीग्राफ के थ्रू एक जगह से दूसरे जगह तक ट्रांसमिट करने में सक्सेस प्राप्त की। टेलीग्राफ मैसेज कैसे भेजे जाते थे? जो मोर्स कोड था उसमें क्या करते थे, इम्पल्सेस के रूप में शॉर्ट ड्यूरेशन के इम्पल्स एंड लॉन्ग ड्यूरेशन के इम्पल्स को भेजा जाता था। यानी शॉर्ट ड्यूरेशन का एक इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल और एक लॉन्ग ड्यूरेशन का इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल। जो शॉर्ट ड्यूरेशन का इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल था उसका नाम डिट या डॉट कहते थे और लॉन्ग ड्यूरेशन के इलेक्ट्रॉनिक इम्पल्स को क्या कहते हैं, डा या डैश। तो आपने देखा डिट, डा या डॉट एंड डैशेस। जो मोर्स कोड सिंबल है वो कैसे बना, सीक्वेंस ऑफ डिट डा या sequence of dot and dash. तो अब यहाँ पे एक चैलेंज था कि लॉन्ग इम्पल्स को कितना लॉन्ग किया जाए, जो शॉर्ट ड्यूरेशन का इम्पल्स है उससे कितना गुना ज़्यादा टाइम का रहेगा, तो उसको इसके तीन गुना ज़्यादा यानी थ्री टाइम्स जो है इसके ड्यूरेशन को रखा गया। यानी जो भी डैश का ड्यूरेशन होगा उसका duration three times of dot का ड्यूरेशन होगा। इसके लिए हम एक दूसरा लेक्चर लेंगे जिसमें आपके अंदर से मोर्स का डर ख़त्म हो जाएगा। उसमें इतनी सिंपल वे में हम आपको मोर्स को समझा देंगे और उसके कोड्स को कैसे मेमोराइज करना है हर एक अल्फ़ाबेट के करस्पॉन्डिंग, उसकी बहुत सारी छोटी छोटी ट्रिक्स हैं, उसको हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो चलिए अभी फोकस करते हैं इमिशन के बारे में। अगला इमिशन टाइप है डेटा, जो computer to computer communication modes के नाम से भी जाना जाता है और इसको यूजुअली डिजिटल मोड भी कहते हैं। अगला है इमेज, जो कि टेलीविज़न के लिए यूज होता है। नेक्स्ट है M C W, tone modulated C W, Morse code generated by keying and audio tone. Next one है फ़ोन, स्पीच और वॉइस कम्युनिकेशंस। अगला है pulse, communications using a sequence of pulses whose characteristics are modulated in order to carry information. Next है R T T Y, narrow band direct printing telegraphy received by automatic equipment such as a computer or teleprinter. Next है S S, spread spectrum communications in which the signal is spread out over a wide band of frequencies. अगला emission type है test, transmissions containing no information. तो अभी तक हमने देखा कि इमिशन क्या होता है। Emission is the formal name of any radio signal transmitted from a transmitter.
जैसा कि हमने बताया कि किसी सिग्नल को रिसीव या डिकोड करने के लिए उसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानना ज़रूरी होता है। उन प्रॉपर्टीज़ में इमिशन एक है, पावर एटसेट्रा भी इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं। तो emission designator के बारे में अब डिटेल में डिस्कस करते हैं। इसमें दो सेक्शन होते हैं। सेक्शन वन जो है उसकी नेसेसरी bandwidth होती है और सेक्शन टू जो है उसका क्लासिफिकेशन होता है। सेक्शन वन के बारे में जानने से पहले हम क्या कुछ सिंबल्स के बारे में पढ़ लेते हैं, जान लेते हैं, क्योंकि ये बार बार यूज होंगे। अब आप बताइए कि फ्रीक्वेंसी की यूनिट क्या होती है। फ्रीक्वेंसी की यूनिट हर्ट्ज होती है, एच जेड से उसको डिनोट करते हैं। ये इसकी एस आई यूनिट है, इसको इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में इसको बोलते हैं S I unit. Actually S I word जो है वो फ्रेंच वर्ड सिस्टम इंटरनेशनल का एक एब्रीविएशन है, एस आई। थोड़ा सा एस आई के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। किसी चीज़ को मापने के लिए यानी मीट्रिक सिस्टम का जो मॉडर्न यानी आधुनिक स्वरूप है वो एस आई यूनिट है और लगभग विश्व का हर एक देश इस मेजरमेंट सिस्टम को अपना लिया है। इसमें जो है सात बेसिक यूनिट्स हैं जिसको फंडामेंटल यूनिट्स भी कहते हैं। इसमें से पहला सेकेंड है, दूसरा मीटर है, तीसरा किलोग्राम, चौथा एम्पियर है, पांचवा केल्विन है, छठवां मोल है और सातवां कैंडिला है। तो सेकेंड्स के लिए सिंबल एस यूज करते हैं जो टाइम का मेजरमेंट करता है। मीटर के लिए एम का यूज करते हैं सिंबल जो लेंथ के मेजरमेंट के लिए यूज होता है। किलोग्राम मास के मेजरमेंट के लिए होता है, उसको स्मॉल के और स्मॉल जी से डिनोट करते हैं। एम्पियर इसको इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करने के लिए यूज होता है, इसको कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। अभी मैं बताऊंगा आपको कौन कौन से फंडामेंटल यूनिट्स को कैपिटल से डिनोट करते हैं, किसको स्मॉल से डिनोट करते हैं और उसके पीछे क्या रीजन है। केल्विन को जो टेम्परेचर को मेजर करता है उसके लिए कैपिटल के का इस्तेमाल करते हैं। मोल जो कि किसी भी सब्सटेंस के अमाउंट को मेजर करता है उसको एम ओ एल लिखते हैं, मोल उसको सिंबल मोल यूज करते हैं। कैंडिला जो किसी भी लाइट की इंटेंसिटी के लिए होता है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी जिसको बोलते हैं, उसको स्मॉल सी स्मॉल डी से डिनोट करते हैं। अब हमने एम्पियर और केल्विन के सिंबल को कैपिटल लेटर से लिखा है, तो यहाँ एक बात नोट कर लें कि जिस भी यूनिट को किसी साइंटिस्ट के नेम पर रखा गया है उसको कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं। लेकिन यदि किलोग्राम को कैपिटल के लिख देंगे तो ये गलत हो जाएगा, यानी साइंटिफिक रूप से गलत होगा। अब फ्रीक्वेंसी के यूनिट हर्ट्ज की बात कर लेते हैं।
अब हर्ट्ज में अगर आप हर्ट्ज को डिनोट करने के लिए स्मॉल एच और स्मॉल जेड लिख दिया तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि हर्ट्ज जो है एक German scientist Heinrich Rudolf Hertz के नाम पर इसकी यूनिट को रखा गया था। उन्होंने जेम्स क्लार्क मैक्सवेल के जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के इक्वेशंस के द्वारा अनुमानित इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के एग्जिस्टेंस को सबसे पहली बार प्रूव किया था। इन्हीं के नाम पर उनके सम्मान में फ्रीक्वेंसी को या साइकिल्स पर सेकेंड्स को के यूनिट को हर्ट्ज रखा गया था। अब हर्ट्ज को लिखने के लिए क्या लिखेंगे, एच कैपिटल लिखेंगे और जेड स्मॉल लिखेंगे। तो कभी भी अगर फ्रीक्वेंसी की यूनिट लिखनी हो तो साइंटिफिक तरीके से अगर सही लिखना है तो एच कैपिटल और स्मॉल जेड लिखेंगे। अब किसी भी यूनिट के मल्टीप्लायर्स या मल्टीपल्स की बात कर लेते हैं, जिसका बेसिक यूनिट अगर आपको पता है तो उसके मल्टीप्लायर्स को किस तरह से लिखते हैं। बेसिक यूनिट्स के मल्टीप्लायर दो तरह के हो सकते हैं, एक बेसिक यूनिट्स के पार्ट्स करके और दूसरा उसका मल्टीपल्स करके। जो भी मल्टीप्लायर बेसिक यूनिट्स के पार्ट्स या फ्रैक्शन से बनते हैं उनको डिनोट करने के लिए स्मॉल लेटर्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे डेसी हर्ट्ज, सेंटी हर्ट्ज। तो अगर सेंटी हर्ट्ज लिखना है तो small C capital H small Z. दूसरा मल्टीप्लायर है जो मल्टीपल्स से बनता है न कि फ्रैक्शन से, तो उसे कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं, जैसे मेगा हर्ट्ज। मेगा हर्ट्ज में एम कैपिटल लिखना है, एच कैपिटल लिखना है, जेड स्मॉल लिखना है। किलो हर्ट्ज के केस में एक एक्सेप्शन है, किलो हर्ट्ज को small K capital H small Z से लिखते हैं, क्योंकि कैपिटल के अगर लिखते हैं तो कैपिटल के केल्विन के लिए स्टैंडर्ड एस आई यूनिट है और वो कैपिटल के डिनोट करता है केल्विन को, इसीलिए capital K capital H Z लिखने से ये हो जाएगा केल्विन पर सेकेंड, यानी केल्विन हर्ट्ज भी कह सकते हैं capital K capital H Z को। इसलिए यहाँ पर के को स्मॉल के लिखेंगे, एच को कैपिटल और जेड को स्मॉल लिखेंगे। तो इस तरह से क्या बन जाएगा, किलो हर्ट्ज को जब भी लिखना होगा small K capital H Z, केवल किलो हर्ट्ज में एक्सेप्शन है, बाकी सभी को कैपिटल लेटर्स में लिखते हैं मल्टीप्लायर्स में। अभी देख लेते हैं एस आई मल्टीपल्स जो है वो फ्रैक्शन वाले कौन कौन से हैं। Ten to power minus one यानी एक हर्ट्ज का जो है टेंथ पार्ट जो होगा उसको बोलेंगे डेसी हर्ट्ज, उसका हंड्रेड पार्ट जो होगा उसको सेंटी हर्ट्ज यानी small C capital H small Z. Ten to power minus two hertz कितना होगा, सेंटी हर्ट्ज। इसी तरह से ten to power minus three hertz होगा milli hertz, ten to power minus six जो होगा micro hertz, ten to power minus nine जो होगा nano hertz, ten to power minus twelve क्या होगा pico hertz, ten to power minus fifteen क्या होगा femto hertz, ten to power minus eighteen क्या होगा atto hertz, ten to power minus twenty one क्या होगा जेप्टो हर्ट्ज, और ten to power minus twenty four क्या होगा योक्टो हर्ट्ज।
इसी तरह से एस I multiples को भी देख लेते हैं, जो कि फ्रैक्शंस की जगह मल्टीप्लायर्स से बनते हैं। तो अगर थाउजेंड टाइम्स हो गया तो उसको क्या बोलेंगे, किलो हर्ट्ज, यानी ten to power three hertz equal to one kilo hertz, ten to power six hertz equal to one mega hertz. अभी वन हर्ट्ज के बारे में डिटेल में आपको मैंने डिस्कस नहीं किया। वन हर्ट्ज का मतलब होता है कि एक सेकेंड में एक साइकिल कंप्लीट करेगा। इसी तरह से वन किलो हर्ट्ज का मतलब एक सेकेंड में वन थाउजेंड साइकिल्स कंप्लीट करेगा, तो उसको बोलेंगे वन किलो हर्ट्ज। तो इसी तरह से टेन टू पावर नाइन जो है hertz equal to one giga hertz, ten to power twelve hertz equal to one tera hertz, ten to power fifteen hertz equal to one peta hertz, ten to power eighteen equal to one exa hertz, ten to power twenty one equal to one zetta hertz, ten to power twenty four equal to one yotta hertz. Second to power minus one को क्या कह सकते हैं, वन हर्ट्ज कह सकते हैं, यानी per second equal to one hertz. आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया आ गया होगा कि किस तरह से फ्रीक्वेंसी को डिनोट करते हैं और हर्ट्ज का मतलब क्या होता है। तो अभी हम रेडियो फ्रीक्वेंसीज के क्लासिफिकेशंस के बारे में देख लेते हैं। इनके सिंबल्स क्या क्या हैं, V L F, L F यानी very low frequency, low frequency, medium frequency, high frequency, very high frequency, ultra high frequency, super high frequency और एक्सट्रीमली हाई फ्रीक्वेंसी। इनके करस्पॉन्डिंग जो भी वेवलेंथ होती है, जिस रेंज में उसकी वेवलेंथ आती है उसी के बेसिस पे उसको centimetre waves, decimetre waves, millimetre waves इस तरह का नाम दिया जाता है। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे है कि अगर आपको फ्रीक्वेंसी पता है तो क्या आप उस वेव की वेवलेंथ निकाल सकते हैं? जी हाँ, निकाल सकते हैं, क्योंकि जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स लाइट की वेलोसिटी से ट्रेवल करती हैं, यानी उनकी स्पीड जो होती है तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड होता है, यानी three into ten to power eight metre per second जो होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की स्पीड होती है। तो अब एक फार्मूला नोट कर लीजिए, frequency equal to speed of light upon wavelength, या इसको कन्वर्ट कर लें तो wavelength equal to speed of light divided by frequency. अब चलिए इसे कैलकुलेट करते हैं। एक एग्जांपल लेते हैं, three to thirty gigahertz के बैंड को लेते हैं, यानी सुपर हाई फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ हम ड्राइव करना चाहते हैं या कैलकुलेट करना चाहते हैं। तो थर्टी गीगाहर्ट्ज को क्या लिख देंगे हम, थर्टी को लिखेंगे thirty into ten to power nine hertz, thirty into ten to power nine hertz हो गया। अब वैल्यू पुट करिए, lambda is equal to C की वैल्यू कितनी है, three into ten to power eight metre per second divided by thirty giga hertz. Thirty giga hertz को क्या लिखेंगे, thirty into ten to power nine hertz को क्या लिख देंगे, वन अपॉन सेकेंड यानी पर सेकेंड। अब यहाँ से देखिए थ्री से थर्टी को अगर कैंसिल आउट करेंगे तो यहाँ टेन आ गया, और टेन टू पावर एट से टेन टू पावर नाइन को कैंसिल आउट करेंगे तो केवल टेन बचेगा और सेकेंड सेकेंड कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ऊपर कितना आ गया, one metre divided by hundred, ten into ten क्या आ गया, hundred. One upon hundred metre को क्या बोलते हैं, सेंटीमीटर, तो इसीलिए इसको बोलते हैं सेंटीमीटर वेव्स। इसी तरह आप सभी के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं। अब रेडियो फ्रिक्वेंसीज के क्लासिफिकेशन को याद रखने के लिए एक फार्मूला बताता हूँ, आप उसको अच्छे से नोट कर लीजिए। फार्मूला क्या है, नोट करिए, three to thirty into ten to power n kilo hertz. क्या है, three to thirty into ten to power n kilo hertz. अगर एन की वैल्यू जीरो है तो उसको क्या याद रखना है, वेरी लो फ्रिक्वेंसी। वन है तो लो फ्रिक्वेंसी, टू है तो मीडियम फ्रिक्वेंसी, थ्री है तो हाई फ्रिक्वेंसी, फोर है तो वेरी हाई फ्रिक्वेंसी, फाइव है तो अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी, सिक्स है तो सुपर हाई फ्रिक्वेंसी और एन की वैल्यू सेवन है तो एक्सट्रीमली हाई फ्रिक्वेंसी। तो चलिए इस फार्मूले को यूज करते हुए हम वेरी हाई फ्रिक्वेंसी रेंज को निकालते हैं। और इसमें आप याद रखिए थ्री टू जो थर्टी हमने लिखा है, लोअर लिमिट को एक्सक्लूसिव करके है, उसको नहीं लेना है उसकी वैल्यू को, और अपर लिमिट को इंक्लूसिव करके यानी अपर वैल्यू को इंक्लूड करना है जबकि लोअर वैल्यू को एक्सक्लूड करना है। जैसे three to thirty kilo hertz अगर कहा गया तो excluding three and including thirty kilo hertz, तो ये होगा वेरी लो फ्रीक्वेंसी। अभी हमने क्या याद किया, एन की वैल्यू अगर फोर है तो क्या होगा, वी एच एफ रेंज की फ्रीक्वेंसी निकल जाएगी। तो अब वैल्यू पुट करिए three to thirty into ten to the power n kilo hertz, ये हमारा फार्मूला है। अब इस फार्मूले में एन की वैल्यू फोर पुट करने पे क्या वैल्यू आएगी, three to thirty into ten to the power four kilo hertz. अब हम ten to the power four kilo hertz को क्या लिख सकते हैं, टेन मेगा हर्ट्ज। कैसे लिख सकते हैं, ten to the power four kilo hertz is equal to ten into ten to the power six hertz. Ten to the power six hertz को क्या लिख सकते हैं, वन मेगा हर्ट्ज। तो क्या आ गया, ten to the power four kilo hertz equal to ten mega hertz. अब हमने लिखा था three to thirty into ten mega hertz, अब टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो thirty mega hertz to three hundred mega hertz, ये क्या आ गया, V H F frequency range आ गई। इसी तरह से किसी भी रेंज को आप निकाल सकते हैं। तो ये फार्मूला याद रखिए, three to thirty into ten to the power n kilo hertz. और एन की वैल्यू क्या होगी, जीरो टू सेवन वेरी करेगी, जीरो होगी वेरी लो फ्रिक्वेंसी के लिए और सेवन होगी एक्सट्रीमली हाई फ्रिक्वेंसी के लिए। तो अभी हम emission designator को समझने के लिए जो ग्राउंड वर्क था उसको रेडी कर लिया है। फ्रीक्वेंसी को समझ गए, फ्रीक्वेंसी बैंड्स को समझ गए, बहुत सारे मल्टीप्लायर्स को समझ गए और उनको डिनोट करने की टेक्निक्स को भी सीख लिया है।
अब हमने बताया था कि जो emission designator है उसके दो पार्ट हैं, section one and section two. Section one is necessary bandwidth and section two is classification. Section two जो है क्लासिफिकेशन, उसको फर्दर टू सब सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, sub section two A and sub section two B. Sub section two A is basic characteristics and sub section two B is optional characteristic for the classification of emission. Now we will discuss about the section one which is necessary bandwidth. Necessary bandwidth के अलावा एक और टर्म आता है ऑक्यूपाइड bandwidth. तो चलिए इन दोनों चीज़ों को समझ लेते हैं, what is necessary bandwidth and what is occupied bandwidth. Necessary bandwidth वह फ्रीक्वेंसी बैंड है जो जस्ट सफिशिएंट हो to ensure the transmission of information. यानी नेसेसरी bandwidth वह फ्रीक्वेंसी बैंड है जो किसी भी इंफॉर्मेशन के ट्रांसमिशन के लिए जस्ट सफिशिएंट हो। और स्पेसिफिक तरीके से कहें तो किसी भी इंफॉर्मेशन को स्पेसिफिक कंडीशन में रिक्वायर्ड रेट और रिक्वायर्ड क्वालिटी के लिए जो फ्रीक्वेंसी बैंड जस्ट सफिशिएंट हो to ensure the transmission of information, उसको क्या बोलते हैं, necessary bandwidth. Necessary bandwidth for a given class of emission, the width of frequency band which is just sufficient to ensure the transmission of information at the rate and with the quality required under specific conditions. यही डेफिनेशन लिखी हुई है I T U के रेडियो रेगुलेशन में। नेसेसरी bandwidth को समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं कि किसी एक दरवाजे से एक हाथी को निकलना है और एक बिल्ली को निकलना है। तो हाथी को निकलने के लिए ज़्यादा चौड़े दरवाजे की ज़रूरत होगी, इसलिए हाथी के करस्पॉन्डिंग नेसेसरी bandwidth की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है। और बिल्ली को निकलने के लिए बहुत छोटे से जगह से निकल सकती है, इसलिए उसके करस्पॉन्डिंग नेसेसरी bandwidth की रिक्वायरमेंट बहुत कम है। तो नेसेसरी bandwidth क्या है, जितना छोटा सा छोटा दरवाज़ा जिससे जस्ट वो पास हो जाए या निकल जाए, वही उसकी नेसेसरी bandwidth होती है। सेम लॉजिक आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के ऊपर अप्लाई करिए। सिग्नल के लिए जो मिनिमम रिक्वायर्ड bandwidth होती है वही उसकी नेसेसरी bandwidth होती है, जिससे वो सिग्नल पास हो सकता है। अब ऑक्यूपाइड bandwidth समझते हैं। आपने सुना होगा three D B down bandwidth. तो three D B down bandwidth क्या होती है, जो मैक्सिमम पावर होता है उसका हाफ पावर जिस पॉइंट पे आता है, both side of the signal, उन दोनों पॉइंट को आप आइडेंटिफाई करिए और उनके बीच के डिफरेंस को ही क्या कहते हैं, ऑक्यूपाइड bandwidth कहते हैं। ये हम टाइम डोमेन में बात नहीं कर रहे हैं, ये फ्रीक्वेंसी डोमेन में बात किया अभी हमने। यहाँ एक चीज समझ लीजिए कि सिग्नल को एनालिसिस के लिए दो डोमेन में काम किया जाता है, एक टाइम डोमेन में होता है, एक फ्रीक्वेंसी डोमेन में होता है। कुछ एक टाइम डोमेन में ही मान लीजिए किसी की टाइम शिफ्टिंग करनी है, आपको डिले इंट्रोड्यूस करना है कि कोई सिग्नल दस सेकेंड के बाद आना चाहिए, तो उसमें क्या होगा, उसके करस्पॉन्डिंग हम एनालिसिस करने के लिए कि टाइम डोमेन में शिफ्टिंग का इफेक्ट क्या होगा फ्रीक्वेंसी डोमेन में, ये सब के लिए बहुत सारे ट्रांसफॉर्म हैं, जैसे लाप्लास ट्रांसफॉर्म है, फोरियर ट्रांसफॉर्म है, इनसे इनकी बहुत सारी एनालिसिस की जाती है। तो ये सब आपके सिलेबस में नहीं है, तो आपको ज़्यादा चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग गेट और इंजीनियरिंग सर्विसेज वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए हम अलग से लेक्चर में इसको कवर करेंगे। तो हम बात कर रहे थे ऑक्यूपाइड bandwidth की। सैटेलाइट में bandwidth मेजरमेंट के लिए कई नॉमेनक्लेचर है, जिसमें कहते हैं ten D B down bandwidth, twelve D B down bandwidth, twenty D B down bandwidth. तो वहाँ स्पेसिफाई करना होता है कि कितने डीबी डाउन bandwidth हम कैलकुलेट किए हैं या फिर मेजर किए हैं। यहाँ एक चीज़ और नोट करने की है कि ऑक्यूपाइड bandwidth वो bandwidth होती है जिसमें maximum power of the signal is confined in that bandwidth. Occupied bandwidth की डेफिनेशन are are में क्या लिखी हुई है, the width of a frequency band such that below the lower and above the upper frequency limits the mean power emitted are each equal to a specified percentage beta by two of the total mean power of a given emission. अभी हमने डिस्कस कर लिया कि ऑक्यूपाइड bandwidth क्या होती है और नेसेसरी bandwidth क्या होती है। अब हम नेसेसरी bandwidth पे कंसंट्रेट करते हैं। नेसेसरी bandwidth को कैलकुलेट करने के लिए I T U का एक रिकमेंडेशन है, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट इमिशंस के लिए, डिफरेंट डिफरेंट मॉड्यूलेशंस के लिए उसमें फार्मूला दिया हुआ है कि आप नेसेसरी bandwidth कैसे कैलकुलेट करेंगे। जैसे टू पी एस के के करस्पॉन्डिंग नेसेसरी bandwidth फार्मूला है B N equal to two R K divided by log S base two. यहाँ पे इतने डिटेल की जरूरत नहीं है, लेकिन जो लोग इंटरेस्टेड हैं मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जा करके इस रिकमेंडेशन को पढ़ सकते हैं। तो वापस आते हैं अपने टॉपिक पे, नेसेसरी bandwidth को किस तरह से डिनोट करेंगे। अगर इमिशन के पार्ट में अगर नेसेसरी bandwidth है तो उस पार्ट को कैसे डिनोट करना है, तो उस पे हम अब कंसंट्रेट कर रहे हैं। The necessary bandwidth shall be expressed by the three numerals and one letter. Three numerals and one letter. तो इमिशन में जो पहले चार सिंबल होंगे उसमें से पहला तीन सिंबल न्यूमरल्स होगा और चौथा सिंबल लेटर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिए। लेटर की पोजीशन क्या होगी, डेसिमल पॉइंट पे होगा, और वो क्या होगा, वो डेसिमल पॉइंट पे जो लेटर होगा वो रिप्रेजेंट करेगा, किसको रिप्रेजेंट करेगा, bandwidth की यूनिट को रिप्रेजेंट करेगा। तो अभी यहाँ ध्यान से देखिए, the necessary bandwidth shall be expressed by three numerals and one letter. The letter occupies the position of the decimal point and represents the unit of bandwidth. The first character shall be neither zero nor K, M or G. अब ये जो चौथा सिंबल लेटर है उसके बारे में जान लेते हैं कि अगर frequency point zero zero one से लेकर के nine hundred ninety nine hertz तक है तो वो क्या होगा, लेटर एच होगा, यानी उसको हर्ट्ज में एक्सप्रेस करेंगे।
अगर वन किलो हर्ट्ज से लेकर के nine hundred ninety nine kilo hertz तक का है तो उसको कैसे एक्सप्रेस करेंगे, किलो हर्ट्ज में एक्सप्रेस करेंगे और इसको कैपिटल के से लिखेंगे। emission designator में जितने भी सिंबल्स आएंगे सबको कैपिटल लेटर्स में ही लिखना है। अगर वो अल्फ़ाबेट आते हैं, न्यूमरल्स आते हैं तो नॉर्मल न्यूमरल्स की तरह ही लिखना है। अब आगे देखिए, अगर वन मेगा हर्ट्ज से nine hundred ninety nine mega hertz तक के नेसेसरी bandwidth है तो उसके लिए कौन सा लेटर इस्तेमाल करेंगे, एम, कैपिटल एम इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह से वन गीगा हर्ट्ज से लेकर के nine hundred ninety nine giga hertz तक को कैसे एक्सप्रेस करेंगे, कैपिटल जी से एक्सप्रेस करेंगे। तो किसी भी इमिशन को लिखने के लिए जो पहले चार सिंबल्स हैं वो नेसेसरी bandwidth के लिए रहेंगे। अब मान लीजिए आप एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कि आपके पास जो नेसेसरी bandwidth दी हुई है वो है point zero zero two hertz. तो इसको कैसे लिखेंगे नेसेसरी bandwidth को emission designator में? मैंने बताया कि डेसिमल पॉइंट पे ही लेटर आना है, तो आप डेसिमल पॉइंट की जगह लेटर लिख दीजिए, एच हो गया। उसके बाद लिखा है जीरो जीरो टू, तो एच जीरो जीरो टू हो गया, क्योंकि ये हर्ट्ज में है इसलिए एच लिखा हमने, और point zero zero two hertz है तो उसको लिखा है एच जीरो जीरो टू। इसी तरह से एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपको नेसेसरी bandwidth दिया है पॉइंट वन हर्ट्ज, तो अब पॉइंट की जगह क्या है, हर्ट्ज चुकी है तो पॉइंट की जगह क्या आएगा, एच सिंबल आएगा। उसके बाद में वन है, जीरो जीरो उसके बाद में आपको ऐड करना पड़ेगा क्योंकि आपको टोटल फोर सिंबल्स बनाने हैं। इसी तरह से एक अलग एग्जांपल लीजिए। मान लीजिए twenty five point three hertz है आपको नेसेसरी bandwidth. अब इसको emission designator में कैसे लिखेंगे, तो आप टू फाइव पहले लिख दीजिए, डेसिमल पॉइंट की जगह सिंबल एच आएगा क्योंकि ये हर्ट्ज में दिया हुआ है। उसके बाद थ्री लिख दीजिए, तो ये टोटल क्या हो गया, फोर सिंबल्स हो गए। तो ये नेसेसरी bandwidth जो आ गई ट्वेंटी फाइव एच थ्री बन गया। इसी तरह से मान लीजिए आपको फोर हंड्रेड हर्ट्ज दिया है, तो आप कैसे लिखेंगे, अब इसमें तो डेसिमल पॉइंट नहीं है, तो जहाँ पे फोर हंड्रेड ख़त्म हो गया वहाँ डेसिमल जीरो लिख सकते हैं, यानी फोर हंड्रेड पॉइंट जीरो लिख सकते हैं। तो आप लिख दीजिए फोर जीरो जीरो एच। तो इसका क्या हो गया necessary bandwidth four zero zero H. तो ये इमिशन का पार्ट हो गया फोर जीरो जीरो एच। इसी तरह से two point four kilo hertz अगर है तो उसको कैसे लिखेंगे, तो टू लिख दीजिए, डेसिमल पॉइंट की जगह के लिख दीजिए, यानी यहाँ आप तो किलो हर्ट्ज में है तो के आएगा, कैपिटल के सिंबल। उसके बाद फोर लिख दीजिए, उसके बाद आपको जीरो ऐड करना पड़ेगा क्योंकि आपको टोटल फोर सिंबल्स का सेट बनाना है। तो ये इसका क्या हो गया, टू के फोर जीरो। इसी तरह से मान लीजिए सिक्स किलो हर्ट्ज को लिखना है तो सिक्स किलो हर्ट्ज के लिए के जीरो जीरो। इसी तरह से twelve point five kilo hertz अगर bandwidth है आपकी नेसेसरी तो उसके लिए क्या लिखेंगे, ट्वेल्व के फाइव। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिए।
अगर आपके पास किलो हर्ट्ज, मेगा हर्ट्ज या गीगा हर्ट्ज में ऑलरेडी थ्री डिजिट में जो है नेसेसरी bandwidth दी हुई है, उसके बाद डेसिमल पॉइंट लगा है, तो उसमें क्या करना है, उसमें राउंड ऑफ करना है कि अगर वन फोर्टी पॉइंट फाइव है तो उसको वन फोर्टी वन कर देना है, या वन एट्टी पॉइंट फोर है तो उसको वन एट्टी कर देना है। इसी तरह से वन एट्टी पॉइंट फाइव है तो उसको राउंड ऑफ करके वन एट्टी वन कर देना है। इसी तरह से वन एट्टी पॉइंट सेवन है तो उसको राउंड ऑफ करके आपको वन एट्टी वन करना पड़ेगा। तो अब आपके पास में थ्री डिजिट में कन्वर्ट हो गया, वो फोर डिजिट का जो भी वन एट्टी पॉइंट फोर था वो अब क्या हो गया, वन एट्टी के करस्पॉन्डिंग हो गया। अब वन एट्टी के को सीधा लिख सकते हैं वन एट जीरो के। इसी तरह से वन एट्टी वन हो गया किसका, one eighty point five kilo hertz का, तो अब लिख सकते हैं वन एट्टी वन के। इसी तरह से one eighty point seven kilo hertz को कैसे लिखेंगे, इसको राउंड ऑफ कर दिया तो वन एट्टी वन आ गया, तो अब लिख दीजिए वन एट्टी वन के, तो ये हो गया इसकी नेसेसरी bandwidth. इसी तरह से one point two five mega hertz को क्या लिख सकते हैं, one M two five. Two mega hertz को लिख सकते हैं two M zero zero. Ten mega hertz को आप बताइए क्या लिख सकते हैं, टेन एम जीरो। इसी तरह से टू जीरो टू मेगा हर्ट्ज को क्या लिख सकते हैं, टू जीरो टू एम। इसी तरह से five point six five giga hertz को क्या लिख सकते हैं, फाइव जी सिक्स फाइव। ये हो गया नेसेसरी bandwidth. तो यहाँ मोटा मोटा क्या करना है आपको, किसी भी नेसेसरी bandwidth को फोर सिंबल्स में कन्वर्ट करना है। जैसे पॉइंट वन हर्ट्ज को क्या लिख दिया, एच वन जीरो जीरो। तो आपको फोर बनाना है, किसी भी तरह से बनाना है। जैसे आपने क्या किया, वन एट्टी पॉइंट फाइव को क्या कर दिया, राउंड ऑफ करके उसको rounded off to next integer करके वन एट्टी वन बना दिया। अब वो वन एट्टी वन के लिख दिया। तो इस तरह से हमें लगता है कि आपको समझ में आ गया है कि इमिशन का जो फर्स्ट पार्ट है नेसेसरी bandwidth, उसको कैसे लिखना होता है। अब इसका नॉलेज आपको कैसे यूजफुल हो सकता है उसके बारे में बताता हूँ। मान लीजिए आपको एक कोई रेडियो ख़रीदना है, ham radio. अब आप उसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन देख रहे हैं तो उसमें लिखा है channel spacing twelve point five kilo hertz slash twenty five kilo hertz. इसका मतलब इसमें दो तरह के मोड है। एक में necessary bandwidth twelve point five kilo hertz है, यानी इसको ट्वेल्व के फाइव लिख सकते हैं, और दूसरे में ट्वेंटी फाइव किलो हर्ट्ज है, इसको लिखेंगे ट्वेंटी फाइव के जीरो। तो ये नेसेसरी bandwidth जो है इसी को चैनल स्पेसिंग के नाम से यहाँ दिया हुआ है। अगर आप कमर्शियल यूज़र हैं और स्पेक्ट्रम चार्जेस पे कर रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन को, तो आप सोचेंगे कि हमको कम से कम चार्जेस पे करना पड़े, इस तरह के किसी डिवाइस या इक्विपमेंट का हम इस्तेमाल करें और हमारा काम हो जाए। तो उस टाइम में आप ऐसे इक्विपमेंट ढूंढते हैं जिसकी चैनल bandwidth कम होती है, क्योंकि आपको अगर डबल bandwidth यूज करेंगे तो आपको डबल चार्ज पे करना पड़ेगा, स्पेक्ट्रम चार्जेस डबल हो जाते हैं। इसलिए स्पेक्ट्रम यूजर को इसके बारे में जानकारी होना ज़रूरी है।
अब यहाँ चैनल स्पेसिंग का ये मतलब है कि एक चैनल से दूसरे चैनल के बीच में क्या स्पेस है, twelve point five kilo hertz का स्पेस है। तो बीच में गार्ड बैंड भी होगा, बट जो पूरा स्पेक्ट्रम आप यूज कर रहे हैं both side of centre frequency वो twelve point five kilo hertz है, इसीलिए आपकी नेसेसरी bandwidth लगभग twelve point five kilo hertz required है। इसका मतलब ये हुआ कि इंटरफेरेंस फ्री कम्युनिकेशन के लिए आपके इस इक्विपमेंट की रिक्वायरमेंट क्या है, नेसेसरी bandwidth की twelve point five kilo hertz. Emission designator में सेकेंड पार्ट को कवर करते हैं, जिसमें सेक्शन टू क्लासिफिकेशन है। उसके दो और सब सेक्शन है, जिसमें एक बेसिक करेक्टरिस्टिक्स है, उसमें जो है तीन सिंबल्स हैं। पहला सिंबल है type of modulation of the main carrier, second symbol है nature of the signal modulating the main carrier, third symbol है type of information to be transmitted. इसका जो सेकेंड सब सेक्शन है वो ऑप्शनल है, नॉर्मली लिखा नहीं जाता है, लेकिन हम जान लेते हैं कि वो क्या है। उसमें दो सिंबल्स हैं, fourth symbol and fifth symbol. Fourth symbol is details of the signal and fifth symbol is nature of multiplexing. जहाँ पे फोर्थ और फिफ्थ सिंबल नहीं लिखे जाते हैं वहाँ पे डैश लिख दिया जाता है, लेकिन स्लोली स्लोली ये भी प्रचलन में अभी नहीं रहा। अभी नॉर्मली लिखते हैं twelve K five F three E या one eighty K F three E. जो एफ एम ट्रांसमिशन में होता है ब्रॉडकास्टिंग मोड में, उसमें वन एट्टी किलो हर्ट्ज उसकी नेसेसरी bandwidth होती है और एफ एम मॉड्यूलेशन होता है, इसलिए एफ थ्री ई लिखते हैं, तो one eight zero K F three E. अब आइए एफ थ्री ई के बारे में पूरा डिटेल में देखते हैं, यानी ये जो तीन सिंबल्स हैं उसके फर्स्ट सिंबल को किस तरह से लिखा जाता है। तो फर्स्ट सिंबल बताता है modulation type of main carrier. अगर एन है तो अनमॉड्यूलेटेड, डबल साइड बैंड है तो ए लिखेंगे, single side band full carrier है तो एच लिखेंगे, single side band reduced carrier है उसको आर लिखेंगे, single side band suppressed carrier है जे लिखेंगे, इंडिपेंडेंट साइड बैंड है तो उसको बी लिखेंगे और वेस्टिजियल साइड बैंड है तो उसको सी लिखेंगे। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन है तो एफ लिखेंगे, फेज मॉड्यूलेशन है तो जी लिखेंगे। अगर sequence of pulses modulated in amplitude है तो के लिखेंगे, मॉड्यूलेटेड इन विड्थ या ड्यूरेशन है तो एल लिखेंगे, मॉड्यूलेटेड इन पोजीशन और फेज है तो एम लिखेंगे, और इन सब में से कोई नहीं है तो उसके लिए एक्स लिखेंगे, यानी वो कवर नहीं हुआ इन सभी अल्फ़ाबेट्स में तो उसके लिए एक्स लिखेंगे। अब इसमें सेकंड सिंबल में जाते हैं। सेकंड सिंबल जो बताता है nature of signal modulating the main carrier. अगर उसमें जीरो है तो उसको बोलेंगे नो मॉड्यूलेटिंग सिग्नल। अगर वन है तो a single channel containing quantized or digital information without the use of a modulating sub carrier.
For a single channel containing quantized or digital information with the use of modulating sub carrier, तो उसके लिए टू यूज करेंगे। A single channel containing analog information, तो उसके लिए थ्री यूज करेंगे। Two or more channels containing quantized or digital information seven use करेंगे। Two or more channel containing analog information, तो एट यूज करेंगे। Composite system with one or more channel containing quantized or digital information together with one or more channel containing analog information, तो नाइन यूज करेंगे। और इनमें से कोई भी नहीं कवर हुआ, case of not otherwise covered, उसके लिए एक्स यूज करेंगे। अब थर्ड सिंबल के बारे में देख लेते हैं। थर्ड सिंबल क्या बताता है? Type of information to be transmitted. अगर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं ट्रांसमिट हुई है तो एन यूज करेंगे। अभी हमने जे थ्री ई यूज किया था, S S three E use किया था। ई क्या है? Telephony including sound broadcasting. F क्या है? Television video. W क्या है? Combination of the above. A क्या है? Telegraphy for aural reception. B क्या है? Telegraphy for automatic reception. C क्या है? Facsimile. D for data transmission, telemetry and telecommands. ये ज़्यादातर सैटेलाइट कम्युनिकेशन में यूज होता है। अगर इतना आपको समझ में नहीं आया है तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से इसको रिफ़र कर सकते हैं जब कभी आपको ज़रूरत हो। यहाँ ये सबको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बार समझ लीजिए कि इसको यूज कैसे करते हैं और इसका हर एक सिंबल का मीनिंग कैसे डिस्क्राइब होता है। आपको केवल कुछ एक रेगुलर जो यूज होते हैं ham radio में इमिशंस, उनको याद रखना है और वही एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो अब हम टाइम वेस्ट किए बिना उसको डिस्कस कर लेते हैं। ए वन ए ये है मोर्स टेलीग्राफी। इसमें पहला सिंबल जो है ए है, उसका मीनिंग है डबल साइड बैंड। और दूसरा सिंबल वन है, उसका मतलब है a single channel containing quantized or digital information without the use of ये मॉड्यूलेटिंग सब कैरियर। थर्ड सिंबल जो है ए है, उसका मीनिंग है टेलीग्राफी। तो ए वन ए क्या हो गया? मोर्स टेलीग्राफी, जिसमें पहला ए बताता है कि ये डबल साइड बैंड है और लास्ट ए बताता है कि ये टेलीग्राफी है और वन बताता है कि इसमें कोई भी मॉड्यूलेटिंग सब कैरियर नहीं है। नेक्स्ट है A two A. A two A में सब चीज़ सेम है, केवल टू आ गया वन की जगह में, तो यहाँ पे एक मॉड्यूलेटिंग सब कैरियर आ जाएगा। इसको बोलते हैं modulated C W Morse, continuous wave Morse. तो इसमें क्या है, पहला ए जो है सिंबल, उसका मतलब है डबल साइड बैंड। टू का मतलब है a single channel containing quantized or digital information with the use of a modulating sub carrier.
Last A का मतलब है टेलीग्राफी फॉर ऑरल रिसेप्शन। अगला है फैक्सिमिली ए थ्री सी, जिसमें ए अभी हमने बताया कि डबल साइड बैंड है, थ्री है ये single channel containing analog information, उसके लिए थ्री यूज होता है। लास्ट सिंबल सी जो है फैक्सिमिली के लिए यूज होता है, इसका मतलब कि कोई रिप्लिकेट किया जाता है जब किसी चीज़ को, उसको बोलते हैं फैक्सिमिली। नेक्स्ट है ए थ्री ई, इसको बोलते हैं A M voice, amplitude modulated voice. इसमें ए जो पहला सिंबल है उसका मतलब है डबल साइड बैंड, थ्री हमने बताया a single channel containing analog information, और इसमें ई जो है, ई को बोलते हैं telephony including sound broadcasting. A three F fast scan T V के लिए इमिशन ए थ्री एफ लिखते हैं, जिसमें फर्स्ट सिंबल ए जो डिनोट करता है वो डबल साइड बैंड को डिनोट करता है, थ्री जो डिनोट करता है single channel containing analog information को डिनोट करता है, और लास्ट जो है सिंबल एफ वो टेलीविज़न या वीडियो को डिनोट करता है। नेक्स्ट है एफ वन बी, इसको आर टी टी वाई या एफ एस के नाम से भी जानते हैं। इसमें फर्स्ट सिंबल जो एफ है वो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन को डिनोट करता है। वन हमने पहले बताया है कि विदाउट मॉड्यूलेटिंग सब कैरियर अगर कोई भी सिंगल चैनल है। लास्ट जो बी है वो डिनोट करता है टेलीग्राफी को फॉर ऑटोमेटिक रिसेप्शन। नेक्स्ट है एफ टू बी, इसको आर टी टी वाई में ए एफ एस के बोलते हैं, amplitude modulated frequency shift keying A F S K. इसमें पहला एफ बताता है ये फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन है, टू बताता है कि जो भी ये single channel containing digitize information उसमें एक मॉड्यूलेटिंग सब कैरियर है। बी क्या डिनोट करता है, टेलीग्राफी है फॉर ऑटोमेटिक रिसेप्शन। नेक्स्ट है एफ थ्री ई, इसको एफ एम वॉइस के लिए या narrow band F M voice के लिए यूज किया जाता है एफ थ्री ई। इसमें एफ डिनोट करता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, थ्री डिनोट करता है कि ये single channel containing analog information, और ई डिनोट करता है telephony including sound broadcasting. Next है F three C, F denote करेगा फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन को, थ्री डिनोट करेगा एक single channel containing analog information, और सी डिनोट करेगा फैक्सिमिली को। नेक्स्ट है H three E, S S B full carrier के लिए एच थ्री ई यूज करते हैं, जिसमें एच डिनोट करेगा single side band full carrier, three denote करता है single channel containing analog information, और ई डिनोट करता है टेलीफोनी इंक्लूडिंग साउंड ब्रॉडकास्टिंग।
नेक्स्ट इमिशन है J three E S S B suppressed carrier. इसमें जे डिनोट करता है single side band suppressed carrier, three denote करता है a single channel containing analog information and E denote करता है टेलीफोनी इंक्लूडिंग साउंड ब्रॉडकास्टिंग। अगला इमिशन टाइप है R three E S S B reduced carrier, single side band reduced carrier. इसमें are denote करता है single side band reduced carrier और वेरिएबल कैरियर, थ्री डिनोट करता है single channel containing analog information और ई डिनोट करता है टेलीफोनी इंक्लूडिंग साउंड ब्रॉडकास्टिंग। तो अभी आपको इमिशन टाइप समझ में आ गया होगा या मोड ऑफ कम्युनिकेशन समझ में आ गया होगा, उसमें वेरियस इमिशंस यूज होते हैं। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट इमिशंस को यहाँ एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ, क्योंकि ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसलिए ध्यान से देखिएगा। A three E A M speech communication used for aeronautical और amateur radio communication. F three E F M speech communication often used for maritime radio and many other V H F communication. twenty K zero F three E, इसमें twenty K zero necessary bandwidth and F three E classification है, तो इसको यूज किया जाता है wide F M twenty kilo hertz bandwidth plus minus five kilo hertz deviation, still widely use for ham radio. Next है eleven K two F three E narrow F M eleven point two five kilo hertz bandwidth plus minus two point five kilo hertz deviation. ये कहाँ यूज होता है? Land mobile radio services L M R S service. J three E J three S S B speech communication है, used on H F bands by the maritime, aeronautical and amateur users. R three E S S B with reduced carrier speech communication. इस लेक्चर को आप एक बार, दो बार, तीन बार देख करके एक अच्छा सा नोट्स बना लीजिए और चीज़ों को नोट कर लीजिए। इसके पीडीएफ को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दे रहा हूँ, आप डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। Thank you for watching H T B. All the best for coming examinations. जय हिंद।